हेलो गाइज, आज की इस video main मैं आपको बताऊंगा कि जो 59 apps को india Government ने ban किया वो तो समझ में आता है, लेकिन उसके कुछ देर बाद यानी कि रिसेंटली अभी 49 apps को, 47 एप्लीकेशंस को india Government ने ban कर दिया। अब कोई भी एप्लीकेशन ban होने का सिर्फ एक ही रीज़न होता है क्योंकि जो उसका डाटा, जो उस पर एक्टिव यूज़र होते हैं जिस एप्लीकेशंस में, वो अपना वो डाटा किसी थर्ड पार्टी को यानी कि बेचता है या भेजता है, तो इसके रीज़न के चलते उस एप्लीकेशंस को ban कर दिया। लेकिन अभी 59 apps को ऐसे india Government ने ban किया कि बिल्कुल वो चाइनीज़ एप्लीकेशंस थे। अभी जो 47 एप्लीकेशंस है उसको india Government ने क्यों बंद किया, हालांकि वो भी चाइनीज़ के है। तो मैं आप लोगों से बता दूं कि जो भी एप्लीकेशंस होते हैं ना, उसका एक Lite version भी है। जैसे मान के चलिए एग्जांपल के तौर पर आप Pubg Mobile खेलते हैं, उसमें बड़ा सा आपको मैप देखने को मिलता है जो कि वहाँ से रिसेंटली आपको 100 प्लेयर के वहाँ से गेम प्ले होता है। लेकिन अभी वहीं पे देखे Pubg Mobile lite के तो वहाँ से 60 प्लेयर होती है, यानी कि गेम प्ले छोटा हो गया। तो इसका नाम क्या पड़ गया, Pubg Mobile lite। तो इसके चलते जो भी आप SHAREit lite, Vigo lite, Likee lite, TikTok lite etcetera बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशंस है जिसका अभी उसमें सबसे पहले आप यहाँ से Lite version को यहाँ के india Government ने ban कर दिया। अब इसको दरअसल अभी ये ban नहीं हुआ है, लेकिन इस पर बात चल रहा है। लेकिन यहाँ से जो 59 एप्लीकेशंस जो ban हुए थे उसमें मेन टारगेट था टिकटॉक, टिकटॉक को ban कर दिया। अभी देखें तो यहाँ से india Government ने यहाँ से जो 47 एप्लीकेशंस को ban करने वाला है, इसमें मेन टारगेट है Pubg Mobile lite या Pubg Mobile, इसको india Government ने ban कर दिया। अभी हालांकि यहाँ से यहाँ तक इसकी बात चल ही रही है, तब तक सुनने में आया है कि जो 250 एप्लीकेशंस को और ban कर देगा। केवल आप देखें कि केवल हमको एप्लीकेशंस को ban करने के बाद भी आप सोच रहे हैं कि इंडिया सुरक्षित हो जाएगा इस चीज़ के लिए, तो I am sorry, ये आप बिल्कुल गलत है, क्योंकि यहाँ से एप्लीकेशंस तो ban होने चाहिए, लेकिन हमें चाइनीज़ प्रोडक्ट को बॉयकॉट भी करना चाहिए। तो मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप यहाँ से किसी भी अभी भी यहाँ से आप जो भी अपने फ़ोन में इसका Lite version या प्रो वर्जन आप किसी भी एप्लीकेशंस को इंस्टॉल करके, अभी भी मैंने कितने लोगों को फ़ोन में अभी देखा कि शेयरिट अभी भी वो रखे हुए हैं, वीगो अभी भी रखे हुए हैं। तो आप सोचिए कि आप देखिए कि ये कितना बड़ा नुकसान हो सकता है। हो सकता है कि उनका डाटा किसी थर्ड पार्टी को बेच दिया जाए। तो इस चीज़ से आप बिल्कुल श्योर रहिए, आप किसी भी चाइनीज़ एप्लीकेशंस को अपने फ़ोन में ना रखें, बिल्कुल ना रखें, यहाँ से आपको खतरा भी हो सकता है। तो उम्मीद करता हूँ कि फ्रेंड्स मेरा छोटा वीडियो आप लोग के लिए पसंद आया। पसंद आए तो प्लीज़ इसे एक लाइक they दीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उन लोगों को भी मालूम चले। तो फिर मिलते हैं एक और नए नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय।